हेलो एस्परेंस वेलकेम ट्यू टी एन अकेटमी ओनलाइन प्रेटफॉर्म आप जिसने की देख पा रहे होंगे के एससी एमटीएस मल्टी टास्किंग सर्विसेस का बेसिकली ओफिशिल नोटिफिकेशन आ चुका है तो जितने भी बच्चे रिसेंटली अभी जिन्होंने अपना टैंथ क्वालिफाई किया है या फिर जिनकी एज मोर देन एटीन एयर हो चुकी है मैं यहां पर स्पेशली तो वो लोग एससी एमटीएस का फॉर्म बर सकते हैं टेंथ बेस पे आपका एक इसामेनेशन होने वाला है तो तयाने स्टार्ट कर दीजिए जम के जिन भी बच्चों ने सिर्फ ऑनले टेंथ ही है वो भी एससी एमटीएस का इसामेनेशन फिल कर सकते हैं आपका इसका आपके आफ लाइन प्रेट फॉर्म पर आपके आफ लाइन बेच इसमें सुरू हो जाते हैं तो आप यहां पर देख पा रहोंगे आफ लाइन आफ लाइन बैचे के बारे में इस पर हम जल्दी चर्चा करेंगे बड़ पहले बात करते हैं ऑफिशल नोटिफिकेशन की तो यहां पर देख पार होंगे, आप देखें यह आज ही नोटिफिकेशन आया है, 36 2023 का यह नोटिफिकेशन है, और यहां पर दो चीज़े S.S.E. ने क्लियर कर दी है, कि एक S.E. आपका कंडेट कराने वाला है, बेसिकली, आपका दिल्ली पुलिस का एक्जामिनेशन, और दूस 2024 का यहां पर दिखा रहा है, कि आपका एक्जाम यहां पर हो जाएगा, ठीक है, यह देख पा रहे होंगे, आप देखें, 9 December में आपका एक डेट दे रखी है, दूसरी डेट आपकी है, 2024 में MTS के एक्जामिनेशन की, तो यह बहुत अच्छी उपरचुनेटी है, जो बच् प्रिपरेशन कराते हैं, इन फिल्ड ऑफ गॉवर्मेंट जॉप्स, और आप देख पार होंगे, हमारी चार बैचिस एससी के रिगार्डिंग स्टार्ट होने वाले हैं, जिसमें आपके आपकी आपकी सारे बैचिस अबेलेबर होते हैं, चहां पर आपको मिलते हैं, आपको लगाता है, हमारी तरब से यहां पर इंफ्लेशन मिलती रहती हैं, चलिए, तो इस बार सब लोगों को ध्यान एकना है कि जिन भी बच्चों ने विसेंटली अपना 12th किया है, सभी बच्चों को यहां पर फॉर्म फिल करना है, अगर बात करूं में age की, तो age का criteria यह और यहां पर जो maximum age है 25 years, बट कुछ specific cases में यहां पर आपको notification देखना पड़ेगा, बात में इसका proper, तो वहां पर इसकी कुछ जगों पर जो age दी गई है, वो 27 year भी दी गई है, 27 year भी दी गई है, अगर बात करें pattern की examination pattern की, तो आप SSC के examination pattern से सभी लोग वाकित हैं, ठीक हैं यहां पर आप सब जानते हैं कि SSC में चार आपके basic subjects होते हैं, चार आपके subjects रहने वाले हैं, कौन-कौन से चार subject होंगे, तो देखें यहां पर, अगर हम बात करें, mass and reasoning की, यह होने वाले हैं, आपके 20-20 questions, कितने questions, 20-20 questions का आपका section रहने वाला है, और अगर हम बात करें general studies और इसमें आपके current environment की वोड़ोंगे 25, और उसके अलावा जो आपका चौता subject होता है, English and इसके अंदर आपके comprehension और grammar वाला जो पोर्शन होता है, 25 marks, तो देखें, SSC का pattern वही चार subject पर हमेसा based है, तो आपको धान रहतना है, इन चारो subject पर आपको काम करना पड़ेगा, और TN account में आपको यहां पर provide करती है, हर subject के लिए specific faculty, GS में आपके पास 2-3 faculty होती है, उसके लावा math में आपके पास proper no faculty होती है, तो यानि कि SSC के CHSL हो, या MTS हो, LDC हो, या फिर पर faculty की यहां पर team मिलती है, expert faculty की team मिलती है, जादा जानकारी के लिए मैंने आपसे कहा है, कि आप स्क्रीन पर चल रहे है, नंबर पर कभी भी call, message कर सकते है, through to the telegram, आप connect हो सकते हैं, जहां पर आपको किसी भी job का सबसे पहले notification आपके लिए लेकर आती है, TN Academy, so guys, जल्दी मिलते हैं, next video के साथ, नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद,